समीपस्त ग्राम कुर्रा में मन्रेगा कार्य को रोक कर सरपंच द्वारा माउंटेन चैन मसीन द्वारा तलाब गहरी करण कराये जाने का मामला सामने आया है जिसे लेकर अब ग्रामीन में हाकरोज देखने को मिल रहा है ग्याथो की ग्राम कुर्रा में मन्रेगा काम के तहट सितला दर्री तलाब में 10 लाग की बड़ी रासी स्विक्रित हुई है जिसे सब्ता भर काम लेने के बाद उक्त तलाब के लिए आबंटित रासी खत्म होने का हवाला देते वे तलाब से मन्रेगा काम रोक कर गाउं के सरपंच गोवर्धन तारक द्वारा इसी तलाब में फिर से सौंदरी करण के नाम पर माउंटेन चैन मसीन द्वारा मुरुम होने के बावजुद भी उनसे काम न करवाने के चलते गाउं के हजारों जॉब काट धारी मजदूर बेकार बैठे हैं और तलाब में माउंटेन मसीन से मुरुम निकाला जाना समझ के परे हैं ग्रामिडों ने बताया कि अभी भी अन्य दूसरे गाउं में मन्रेगा काम सु है ऐसे में सभी ग्रामवासियों ने शाषन प्रसासन से गुहार लगाई है कि इस मामले में अस्तचिप करते वे जल्द ही बचे मन्नेगा रासी के लिए कार्य प्रारम कराया जाए ताकि उन्हें इस लॉक्डाउन में कुछ रहात मिल सके गाउं के कुछ ग्रामिडों से ज भाग से है लेकिन एक ही पीट पास में चार से पांच बार मुरूम लेकर हाईवे जा रही है जिसको देखने वाला कोई नहीं है वही राइपूर जिला छेत्र के अंतरगत मुरूम निकलवाने का काम हो रहा है लेकिन ठेकेदार दोरा धमतरी जिले वा गरिया बन जिले में मुरूम को भेजा जा रहा है जबकि ग्राम पंचायत के प्रस्ताव रजिस्टर में इस प्रस्ताव को देने के लिए नहर नाली कार्य में मुरूम की जरूरत को बताया गया है ऐसे मिया संदेह के दायरे में है कि कितना ट्रक मुरूम कब निकल रहा है इसकी सही जानकारी भ सन कुर्रा पंचायत को हो रहा है वहीं देत्याकार हाईवा गाउं की तंग गलियों से होकर गुजर रहा है जिससे धूल गुबारे खुब उड़ रहे हैं वहीं भारी प्रदूसन से गाउं के ग्रामिन भी परेसान है वहीं कभी भी इन भारी भरकम ट्रकों के आवाजाई से गंबेर दुर घटना घटने के असंका भी बनी हुई है ग्रामिनों ने इसका विरोध भी अंदर ही अंदर सुरू कर दिया है बावजुद इसके धडले से मुरुम निकालने का काम चल रहा है कुर्रा गाउं के सितला दरी तलाब को लीज में सरपंच दौरा दिये जाने का खेल एक माँ पहले ही खिला जा चुका था जिस समय गाउं में मन له का काम चल रहा था सरपंच ने उसी समय इस तलाब को लीज में देने का मन बना लिया था यही परस्ताव को पास करा कर इसे लीज में दिये जाने की बात हो गया था जिस पर अभि चार दिन पूर्वर रह आ जिससे यह सरपंच द्वारा किये जा रहा है काम की सही जनकारी रख सके। यही कारणी के सरपंच द्वारा इन सभी पंचों को सही जनकारे नहीं दी जा रही है। और हर काम अपनी मर्जी से हो रहा है। अभनपुर मन्रेगा अधिकारी दैरन देवांगन ने गाउं में रुके मन्रेगा के कारियों को दो दिन के भीतर चालू कराने के बात कही है। वही गाउं में अईस्थाई रूप से दुल्ना गाउं के रुजगार साया को इस काम के जिम्मेदारी सौपी है। खनीज अधिकारी एच के मरवाह ने जांच के निर्देश देने के बात कही है। गाउं के सरपंच गोवर्धन तारक ने कहा है कि तलाब के सौन्दी करण के लिए पंचोवा गरामीडों की सहमयती पर इस तलाब को लीज में दिया है। सरपंच ने मन्रेगा काम में मजदूरों के ऊपर ठीक से काम ना करने का आरूप भी लगाया। दियेनेक्स टीवी के लिए नवापारा राजीन से विश्विश्वर हिरवानी की रिपोर्ट। जी सरपंच ने बताएए जो आपके गौव में अभी मौंटेन वसंग तो जो आप तलाब में गयरी करंग करार हैं सुन्दरी करंग नाम से इसके बारें पूरी जामकारी बताएए। तो अभी आप लोग के गौव में गोधी काम चला है इसके बावजूद क्या जरूरत थी इस काम के अहाँ मरेंगा के काम पूरा हो चुका है और अधार काम चोड़ दिया लगती है उसको हम एक लेवल में करा रहे हैं आज जो नहाएगा उसको दूर्गटना मद्विश्व हो रहे हो रहे हैं कर गांजल के इतना पृत बाशबए इसमें सभी पन्चा ए तो क्या प्रस्तापास की गई रहे हैं अलाको संदी करंबनाने लूंत